नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। उम्मीद करता हूं काफी ज्यादा अच्छे होंगे। जैसा कि आपको पता है कि आज Durban Super Giants versus Joburg Super Kings के बीच में इस साउथ अफ्रीका T20 league का मैच नंबर 7वां खेले जाने वाला है। और मैच टाइमिंग की बात की जाए तो आज शाम को 9 बजे ये मैच स्टार्ट हो जाएगा। और अगर आप भी इस वाले मुकाबले की मेगा ग्रैंड लीग की टीम बना के अच्छी खासी विनिंग करना चाहते हो तो इस वाली वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखना, क्योंकि इस वाली वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि इन सारे खिलाड़ियों में से कौन से खिलाड़ी ऐसे होंगे जो कि फ्लॉप जाने वाले हैं और कौन से खिलाड़ी ऐसे होंगे जो कि सबसे अच्छी परफॉर्मेंस करेंगे, और इन सभी खिलाड़ियों में से हमारे लिए बेस्ट सीवीसी का ऑप्शन कौन सा खिलाड़ी होने वाला है। और साथ ही साथ मैं आपको पिच रिपोर्ट भी बताने वाला हूं कि इस पिच की रिपोर्ट क्या है और इस वाले पिच के ऊपर कौन से बॉलर को अच्छा खासा एडवांटेज मिलेगा। और इन दोनों टीमों के बीच में मैं आपको हेड टू हेड रिकॉर्ड भी बताने वाला हूं, यानी कि 70% आपको यहीं पर पता चल जाएगा कि मैच के अंदर होने क्या वाला है। तो ये सारा कुछ आपको इसी एक वीडियो के अंदर देखने को मिल जाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए फिर इस वाले वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको पिच रिपोर्ट और हेड टू हेड रिकॉर्ड बताता हूं। तो गाइस पिछले 5 साल का अगर इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड देखा जाए T20 का, तो भाई 2 मुकाबले टोटल खेले गए हैं और दोनों के दोनों मुकाबले जोबर्ग सुपर किंग्स ने जीते हैं और डरबन सुपर जायंट्स ने अभी तक हेड टू हेड के अंदर एक भी मुकाबला नहीं जीता है। बाकी वेन्यू की बात की जाए तो किंग्स मेड डरबन साउथ अफ्रीका में ये मुकाबला खेले जाने वाला है। और इस पिच की बात की जाए तो ये पिच पूरा पूरा बैटिंग पिच है, यानी कि यहाँ पे बैटिंग करने वाले खिलाड़ियों को काफी अच्छी मदद मिलती है और ये पिच भी हाई स्कोरिंग पिच है, यहाँ पे रन भी काफी जबरदस्त बनता है। बाकी इस वाले वेन्यू के ऊपर जो गेंदबाज इंपॉर्टेंट रहता है वो यहाँ पे तेज गेंदबाज रहता है। तेज गेंदबाज को यहाँ पे काफी अच्छी विकेटें भी मिलती है। बाकी वेदर कंडीशन की बात की जाए तो भाई बूंदाबांदी यहाँ पे भी आने वाली है, यानी कि मैच के अंदर थोड़ा बहुत आपको डिले देखने को मिल सकता है। बाकी रिसेंट के पिछले 5-5 T20 मुकाबलों की बात की जाए इस वाले वेन्यू के ऊपर तो एवरेज जो रन बना है वो यहाँ पे 166 के आसपास बना है और टोटल जो विकेटें निकली है वो 52 विकेटें निकली है, जिनमें से 12 विकेट आई है स्पिनर के नाम और 40 विकेट आई है तेज गेंदबाज के नाम। तो यहाँ पर आप देख ही सकते हो कि भाई तेज गेंदबाज को यहाँ पे कितनी अच्छी विकेटें मिलती है, यानी कि ज्यादातर जो विकेटें निकालता है वो तेज गेंदबाज ही यहाँ पे निकालता है। और वैसे भी बारिश का मौसम रहेगा तो स्पिनर को वैसे भी यहाँ पे टर्न कम मिलेगा, तो इसीलिए यहाँ पे तेज गेंदबाज इस कंडीशन में आपके लिए और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये चीज आप नोटिस करके जरूर से चलना। बाकी पिछले 5 साल की टॉस हिस्ट्री की बात की जाए तो भाई जो भी टीम ने टॉस जीत के पहले बैटिंग करने का फैसला लिया है ज्यादातर मुकाबले उन्होंने ही जीते हैं। बाकी पिछले 5 साल का अगर खिलाड़ियों का रिकॉर्ड देखा जाए इस वाले वेन्यू के ऊपर तो ये 6 खिलाड़ियों ने काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया हुआ है, जिसके अंदर पहला खिलाड़ी आपका फरेरा, दूसरा खिलाड़ी शेपर्ड, तीसरा खिलाड़ी आपका मोइन अली, चौथा खिलाड़ी आपका केली सोमोंड, पांचवा खिलाड़ी आपका विलियम्स, छठे खिलाड़ी की बात की जाए तो डेविड वीजा। ये 6 खिलाड़ियों ने इस वाले वेन्यू के ऊपर काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया हुआ है, तो ये चीज आप नोटिस करके जरूर से चलना। बाकी दोनों टीमों के रिसेंट के 5-5 मुकाबलों की बात की जाए दूसरी टीमों के सामने तो भाई डरबन सुपर जायंट्स ने 5 मुकाबलों में से 4 मुकाबले जीते हैं और एक मुकाबले के अंदर रिजल्ट नहीं आया है। और जोबर्ग सुपर किंग्स की बात की जाए तो भाई 5 मुकाबलों में से 2 मुकाबले इन्होंने जीते हैं, 2 मुकाबले हारे हैं और एक मुकाबले के अंदर रिजल्ट यहाँ पे भी नहीं है। बाकी डरबन सुपर जायंट्स ने ये मुकाबले कब किसके साथ खेले हैं वो डेट वगैरह आप आराम से देख सकते हो, और जोबर्ग सुपर किंग्स ने ये मुकाबले किसके साथ खेले हैं, किसके साथ हारे हैं वो भी आप यहाँ पे डेट वगैरह आराम से देख सकते हो।
बाकी रिसेंट के 5-5 मुकाबलों के रिकॉर्ड के हिसाब से देखा जाए दूसरी टीमों के सामने तो भाई डरबन सुपर जायंट्स आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टीम हो सकती है, ये चीज भी आप नोटिस करके जरूर से चलना। बाकी पिच रिपोर्ट और हेड टू हेड रिकॉर्ड मैंने डिटेल से बता दिया है। अब मैं आपको बताता हूं कि इन सारे खिलाड़ियों में से आपको अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर कौन से खिलाड़ी को लेकर चलना चाहिए और कौन से खिलाड़ी को ड्रॉप आउट करना चाहिए। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं विकेट कीपर वाले सेक्शन की। ऊपर ऊपर देखोगे तो यहाँ पर आपको क्विंटन डिकॉक देखने को मिल जाएंगे, निकोलस पूरन देखने को मिल जाएंगे, हेनरी क्लासन देखने को मिल जाएंगे, फिर इसके बाद में हारमन देखने को मिल जाएंगे। ये चार खिलाड़ी आपको विकेट कीपर वाले सेक्शन में देखने को मिल जाते हैं। अब इन चारों ही खिलाड़ियों में से आपको अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर कौन से खिलाड़ी को लेकर चलना चाहिए और कौन से खिलाड़ी को ड्रॉप आउट करना चाहिए वो मैं आपको बताता हूं। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं क्विंटन डिकॉक की। आपको पता है कि क्विंटन डिकॉक का अगर पिछला लगातार 10-15 मैच के मुकाबले देखें तो ये ज्यादातर लंबी पारी नहीं खेल पा रहे हैं और ये 20-30 रन बना के आउट हो रहे हैं। कहने का मतलब इनकी जो पारी है वो अभी पिछले 15-20 मैचों से ज्यादा कुछ खास नहीं देखने को मिली है और अधिकतर ये मैचों के अंदर फ्लॉप ही चल रहे हैं। तो आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर क्विंटन डिकॉक को भी इस वाले मुकाबले से ड्रॉप आउट करके चल सकते हो। बाकी निकोलस पूरन को आप इनकी जगह पे लेके चल सकते हो। आपको पता है कि निकोलस पूरन ने भी काफी जबरदस्त परफॉर्मेंस किया हुआ है और अभी रिसेंट की फॉर्म भी काफी जबरदस्त है, तो इसीलिए निकोलस पूरन आपके लिए बेस्ट हो सकते हैं क्विंटन डिकॉक की जगह पे। तो आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर इस वाले मुकाबले के अंदर भी निकोलस पूरन को लेकर चल सकते हो और पिछले मुकाबले के अंदर भी इन्होंने काफी जबरदस्त परफॉर्मेंस किया है। बाकी हेनरी क्लासन की बात की जाए तो आपको पता है कि इनकी जो बैटिंग है वो काफी ज्यादा नीचे आने वाली है और इस कंडीशन में आपको पता है कि ऊपर वैसे भी डरबन सुपर जायंट्स के पास बेस्ट खिलाड़ी है तो वो अपनी पारी काफी जबरदस्त खेलने वाले हैं, तो इनकी बैटिंग वैसे भी आना थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है। तो इसीलिए आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम से हेनरी क्लासन को इस वाले मुकाबले से ड्रॉप आउट करके चल सकते हो। बाकी हार्मर को इस वाले मुकाबले से ड्रॉप आउट कर लेना, ज्यादा इंपॉर्टेंट खिलाड़ी नहीं होंगे, ये भी जल्दी फ्लॉप भी जाने वाला है। तो यहाँ पे जो आपके लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी बचता है वो यहाँ पे निकोलस पूरन बचते हैं। तो आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर एक खिलाड़ी निकोलस पूरन को यहाँ पे लेके चल सकते हो। बाकी विकेट कीपर वाले सेक्शन में आपको कौन से खिलाड़ी को ड्रॉप आउट करना है और कौन से खिलाड़ी को लेके चलना है वो मैंने आपको डिटेल से बता दिया है। बाकी क्या निकोलस पूरन को इस वाले मुकाबले के अंदर हमको सीवीसी क्रिएट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए वो मैं आपको वीडियो का आगे बता दूंगा। बाकी अब मैं आपको बता देता हूं कि बैटिंग वाले सेक्शन में आपके लिए कौन सा खिलाड़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। ऊपर ऊपर देखोगे तो यहाँ पर आपको फाफ डु प्लेसी देखने को मिल जाएंगे, रिजा हेंड्रिक्स देखने को मिल जाएंगे, काइल मायर्स देखने को मिल जाएंगे। फिर नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको भानुका राजपक्षा देखने को मिल जाएंगे। फिर इसके बाद मेडिसन देखने को मिल जाएंगे, जॉर्जी देखने को मिल जाएंगे, पुली देखने को मिल जाएंगे और नीचे आओगे तो ब्रिटिक जीका देखने को मिल जाएंगे। और ये दो खिलाड़ियों को नीचे से ड्रॉप आउट कर लेना क्योंकि इस वाले मुकाबले के अंदर भी इनके खेलने के चांसेस कम रहेंगे। अभी ये सारे के सारे खिलाड़ी आपको बैटिंग से देखने को मिल जाते हैं। अब इन सारे खिलाड़ियों में से आपको अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर कौन से खिलाड़ी को लेकर चलना चाहिए और कौन से खिलाड़ी को ड्रॉप आउट करना चाहिए वो मैं आपको बताता हूं। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं फाफ डु प्लेसी की। इस साउथ अफ्रीका T20 league के अंदर इन्होंने भी दो मुकाबले खेले हैं, लेकिन दोनों ही मुकाबले के अंदर ये फ्लॉप गए थे। अब बहुत सारे लोग यहाँ पे ये फ्लॉप होने की वजह से इनको ड्रॉप आउट करना भी चालू कर देंगे, लेकिन आपको ड्रॉप आउट बिल्कुल भी नहीं करना है क्योंकि फाफ डु प्लेसी के भी T20 के रिकॉर्ड काफी जबरदस्त है और T20 के अंदर ये लंबी लंबी पारियां भी खेलते हैं। तो इसीलिए अगर आप रिक्सी प्लेयर के हिसाब से लेना चाहो तो भी आप इस वाले मुकाबले के अंदर फाफ डु प्लेसी को लेकर चल सकते हो। आपको काफी अच्छे रन इस वाले मुकाबले के अंदर भी ये बना के देने वाले हैं। बाकी रिजा हेंड्रिक्स की बात की जाए तो ये भी काफी जबरदस्त खिलाड़ी होने वाला है, ये भी आपको काफी अच्छे रन बना के देने वाला है। तो इनको भी आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर जरूर से लेके चलना। पिछले मुकाबले के अंदर ये भी जल्दी फ्लॉप हो गए थे, लेकिन अब की बार ये भी काफी जबरदस्त तरीके से वापसी करने ही वाले हैं। और वैसे भी आपको पता है कि जोबर्ग सुपर किंग्स पिछले मुकाबले हारे हैं तो भाई रिकवर करने की कोशिश ये भी पूरी करेगी, तो इसीलिए यहाँ पे ये दो खिलाड़ी भी काफी जबरदस्त आपके लिए होने वाले हैं। तो आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर इन दोनों खिलाड़ियों को भी जरूर से लेके चलना। बाकी लगातार पिछले दो मुकाबलों से काइल मायर्स भी नहीं खेल रहे हैं, लेकिन इस वाले मुकाबले के अंदर अगर ये लाइनअप में आ जाते हैं, खेलते हैं, तो भाई आपके लिए इनका भी बेस्ट ऑप्शन रहने वाला है। तो आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर काइल मायर्स को भी लेके चल सकते हो जब ये लाइनअप में आ जाए तो। बाकी राजपक्षा फ्लॉप जाने वाले हैं, इनको ड्रॉप आउट कर लेना। मेडन शोन को ड्रॉप आउट कर लेना, ये भी ज्यादा कुछ खास प्लेयर नहीं होने वाले हैं। और जॉर्जी भी लगातार दो मुकाबलों से नहीं खेल रहे हैं, तो भाई इनके भी खेलने के चांसेस कम होने की वजह से इनको भी आप चाहो तो ड्रॉप आउट करके चल सकते हो। बाकी पुली का परफॉर्मेंस पिछले मुकाबले के अंदर काफी जबरदस्त देखने को मिला था, लेकिन इस बार ये भी फ्लॉप जाने वाले हैं, क्योंकि अब की बार फाफ डुप्लेसी और रिजा हेंड्रिक्स काफी जबरदस्त परफॉर्मेंस करते हुए आपको नजर आएंगे, तो इसीलिए उस कंडीशन में ये इस वाले मुकाबले के अंदर फ्लॉप जाने वाले हैं, तो इसीलिए आप इनको इस वाले मुकाबले से ड्रॉप आउट कर लेना। बाकी ब्रेटिक जी का को इस वाले मुकाबले के अंदर आप लेके चल सकते हो, क्योंकि लगातार दो मुकाबलों से ये भी काफी अच्छी पारी खेलते हुए आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं इस वाले मुकाबले के अंदर भी ये चलने वाले हैं, चाहे वो मिडिल ओवर के अंदर रन बनाओ, चाहे वो डेथ ओवरों के अंदर रन बनाओ, लेकिन रन ये भी बनाने वाले हैं, तो आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर इनको भी जरूर से लेके चलना। बाकी नीचे के दो खिलाड़ियों को आप ड्रॉप आउट कर लेना, ज्यादा इंपॉर्टेंट खिलाड़ी आपके लिए नहीं होने वाले हैं। बाकी बैटिंग वाले सेक्शन में ऑल ओवर कौन सा खिलाड़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा और कौन से खिलाड़ी को आपको ड्रॉप आउट करना चाहिए वो मैंने आपको डिटेल से बता दिया है। बाकी क्या बैटिंग वाले सेक्शन में हमको किसी खिलाड़ी को सीवीसी क्रिएट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए वो आपको वीडियो का आगे पता चल जाएगा। बाकी अब मैं आपको बताता हूँ कि ऑलराउंडर वाले सेक्शन में आपके लिए कौन सा खिलाड़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। ऊपर ऊपर देखोगे तो यहाँ पर आपको पिटोरियस देखने को मिल जाएंगे, मोइन अली देखने को मिल जाएंगे, फरेरा देखने को मिल जाएंगे, फिर इसके बाद स्मुट्स देखने को मिल जाएंगे, और नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको मुल्डर देखने को मिल जाएंगे, शेपर्ड देखने को मिल जाएंगे, डेविड वीजा देखने को मिल जाएंगे, फिर इसके बाद पॉल देखने को मिल जाएंगे। और नीचे के ये 2-3 खिलाड़ियों को आप ड्रॉप आउट कर लेना, क्योंकि इस वाले मुकाबले के अंदर इनके वैसे भी खेलने के चांसेस कम रहेंगे। अब ये सारे के सारे खिलाड़ी आपको ऑलराउंडर से देखने को मिल जाते हैं। अब इन सारे खिलाड़ियों में से आपको अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर कौन से खिलाड़ी को लेकर चलना है और कौन से खिलाड़ी को ड्रॉप आउट करना है वो मैं आपको बताता हूं। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं पिटोरियस की। आपको पता है कि लगातार दो मुकाबलों से ये भी काफी अच्छी परफॉर्मेंस करते हुए आ रहे हैं और पिछले मुकाबले के अंदर भी डेथ ओवरों के अंदर 2 विकेट काफी जबरदस्त इन्होंने निकाले हैं। मतलब मैच के अंदर ऑल ओवर इनका विकेट निकालना पक्का ही होता है और इनकी बैटिंग भी आ जाती है तो भाई कभी कभी बैटिंग भी काफी जबरदस्त कर लेते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे पिटोरियस का भी ऑप्शन आपके लिए बेस्ट होने वाला है। तो आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर आंख बंद करके पिटोरियस को भी जरूर से लेके चलना, क्योंकि इस वाले मुकाबले के अंदर ये बॉलिंग बैटिंग दोनों ही करते हुए आपको नजर आने वाले हैं। बाकी मोइन अली की बात की जाए तो इनको इस वाले मुकाबले के अंदर ज्यादा एडवांटेज नहीं मिलने वाला है, क्योंकि ये अगर बॉलिंग करेंगे तो भी ज्यादा विकेट नहीं मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे स्पिनरों को वैसे भी कम हेल्प मिलेगा और वैसे भी बारिश आने का चांसेस है, तो भाई बॉल वैसे भी स्पिन नहीं होने वाली है पिच के ऊपर और इनकी बैटिंग भी आ जाएगी तो भाई विकेट भी इनका जल्दी ही निकलने वाला है और run already Faf du Plessis और रिजा हेंड्रिक्स बनाने वाले हैं। तो इसीलिए इस कंडीशन में आप इनको ड्रॉप आउट करके चल सकते हो। बाकी फरेरा की बात की जाए तो फरेरा भी ज्यादा इंपॉर्टेंट खिलाड़ी आपके लिए नहीं होने वाला है, तो आप इनको भी ड्रॉप आउट करके चल सकते हो। बाकी स्मूट्स की बात की जाए तो भाई पिछले मुकाबले के अंदर काफी अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने किया है नो डाउट, लेकिन इस वाले मुकाबले के अंदर स्मूट्स भी फ्लॉप जाने वाला है, तो आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम से इनको भी ड्रॉप आउट करके चल सकते हो। पिछले मुकाबले के अंदर काफी जबरदस्त परफॉर्मेंस करने की वजह से काफी सारे लोग इनको लेके चलेंगे, लेकिन आपको यूनिक टीम बनानी है तो भाई यहाँ पर आप इनको ड्रॉप आउट कर लेना, ज्यादा इंपॉर्टेंट खिलाड़ी आपके लिए नहीं होने वाले हैं। बाकी मुल्डर को आप ड्रॉप आउट कर लेना, शेफर्ड को आप इस वाले मुकाबले के अंदर जरूर से लेके चलना, क्योंकि शेफर्ड भी ऑलराउंडर काफी जबरदस्त है, बॉलिंग बैटिंग इनकी भी काफी जबरदस्त है और साथ ही साथ तेज गेंदबाज भी है और तेज गेंदबाज को यहाँ पे काफी अच्छा सपोर्ट भी मिलेगा, तो इसीलिए शेफर्ड का ऑप्शन आपके लिए बेस्ट होने वाला है। तो आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर शेफर्ड को लेकर चल सकते हो। बाकी डेविड वीजा को आप ड्रॉप आउट कर लेना, क्योंकि इस वाले मुकाबले के अंदर भी इनके खेलने के चांसेस कम रहेंगे। बाकी पाउल की बात की जाए तो पाउल को भी ड्रॉप आउट कर लेना और नीचे के वैसे भी तीन खिलाड़ी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होने वाले हैं, तो इनको आप छोड़ के चल सकते हो। बाकी ऑलराउंडर वाले सेक्शन में आपके लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी कौन सा है और कौन से खिलाड़ी को आपको ड्रॉप आउट करना चाहिए वो मैंने आपको डिटेल से बता दिया है। बाकी क्या ऑलराउंडर वाले सेक्शन में हमको किसी खिलाड़ी को सीवीसी क्रिएट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए वो मैं आपको वीडियो के आगे बता दूंगा। बाकी अब मैं आपको बता देता हूं कि बॉलिंग वाले सेक्शन में आपके लिए कौन सा खिलाड़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। ऊपर ऊपर देखोगे तो यहाँ पर आपको कोटजी देखने को मिल जाएंगे, टोपली देखने को मिल जाएंगे, नांद्रे बर्गर देखने को मिल जाएंगे, फिर इसके बाद में इमरान ताहिर देखने को मिल जाएंगे, केशव महाराज देखने को मिल जाएंगे, नवीन उल हक देखने को मिल जाएंगे, विलियम्स देखने को मिल जाएंगे, फिर इसके बाद में अरोन फांगशो देखने को मिल जाएंगे, ग्लीसोन देखने को मिल जाएंगे, नूर अहमद देखने को मिल जाएंगे। बाकी नीचे के खिलाड़ी के खेलने के इस वाले मुकाबले के अंदर चांसेस कम है तो हम इनको छोड़ के चलेंगे। अब बॉलिंग वाले सेक्शन में ये सारे के सारे खिलाड़ी आपको देखने को मिल जाते हैं। अब इन सारे खिलाड़ियों में से आपको अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर कौन से खिलाड़ी को लेकर चलना चाहिए और कौन से खिलाड़ी को ड्रॉप आउट करना चाहिए वो मैं आपको बताता हूं। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं कोटजी की। आपको पता है कि पिछले मुकाबले के अंदर ये लाइनअप में नहीं आए थे, ये लाइनअप में आ जाते हैं और खेलते हैं, तो भाई इनको आप जरूर से लेके चलना अपनी टीम के अंदर, क्योंकि T20 के अंदर ये भी काफी जबरदस्त विकेटें निकालते हैं। और कोटजी ऐसे खिलाड़ी है जो कि भाई T20 series के अलावा भी दूसरी सीरीज के अंदर काफी अच्छी विकेटें निकालते हैं, तो इसीलिए आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर कोटजी को लेकर चल सकते हो अगर ये लाइनअप में आ जाते हैं तो। बाकी टोपली की बात की जाए तो भाई टोपली का भी परफॉर्मेंस इस वाले मुकाबले के अंदर काफी जबरदस्त आने वाला है और ये भी हर मुकाबले के अंदर विकेटें निकालते ही निकालते हैं, तो इसीलिए इस वाले मुकाबले के अंदर भी ये काफी अच्छी परफॉर्मेंस करते हुए नजर आएंगे। तो आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर टोपली को भी जरूर से लेकर चलना। बाकी नांद्रे बर्गर की बात की जाए तो भाई इंडिया के सामने टेस्ट मैच के अंदर काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया है और उस टाइम विकेटें भी काफी अच्छी निकाली है, तो भाई कहीं ना कहीं इस वाले मुकाबले के अंदर भी इनके ओवर पूरे के पूरे डलवाने वाले हैं और ये इस वाले मुकाबले के अंदर भी आपको विकेटें अच्छी खासी निकालते हुए दिखने वाले हैं। तो इसीलिए यहाँ पर आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर बर्गर को भी लेके चल सकते हो, जो कि भाई आपको काफी अच्छी विकेटें भी निकालते हुए नजर आने वाले हैं। बाकी इमरान ताहिर को ड्रॉप आउट कर लेना ज्यादा इंपॉर्टेंट खिलाड़ी नहीं होंगे, केशव महाराज को ड्रॉप आउट कर लेना ज्यादा इंपॉर्टेंट खिलाड़ी नहीं होंगे, नवीन उल हक को भी इस वाले मुकाबले से ड्रॉप आउट कर लेना, क्योंकि वैसे भी इंडिया के सामने सीरीज चल रही है तो ये वहां पे गए हुए हैं, तो यहाँ पे वैसे भी ये नहीं खेलने वाले हैं, तो इनको आप छोड़ देना। बाकी विलियम्स की बात की जाए तो इनको आप लेके चल सकते हो एज ए लो परसेंटेज खिलाड़ी, क्योंकि भाई ये भी एक दो विकेट आराम से निकाल ही देते हैं, तो ये एक एक्स्ट्रा में आपके लिए खिलाड़ी रहेंगे। कोई खिलाड़ी अगर लाइनअप में नहीं आता है और ये अगर आते हैं तो उनकी जगह पर आप इनको लेके चल सकते हो। बाकी इनको आप ड्रॉप आउट कर लेना। बाकी ग्लिसोन की बात की जाए तो भाई पिछले मुकाबले के अंदर इन्होंने भी एक दो विकेट चटकाए थे, लेकिन अब की बार ये भी फ्लॉप ही जाने वाले हैं, तो इनको भी आप ड्रॉप आउट करके चल सकते हो। बाकी नीचे के खिलाड़ियों के खेलने के चांसेस कम होने की वजह से हम इनको ड्रॉप आउट करके चलेंगे। बाकी बॉलिंग वाले सेक्शन में आपके लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी कौन सा है और कौन से खिलाड़ी को ड्रॉप आउट करना है वो मैंने आपको डिटेल से बता दिया है। और वैसे भी बॉलिंग वाले सेक्शन में मैंने कम ही खिलाड़ी बताए हैं, क्योंकि ऑलराउंडर वाले सेक्शन में भी हमारे पास ऐसे खिलाड़ी रहेंगे जो कि भाई अधिकतर बॉलिंग ये भी करने वाले हैं, तो इसीलिए यहाँ पर ऑलराउंडर वाले सेक्शन में ये खिलाड़ी जो मैंने बताए हैं इनको आप लेके चल सकते हो। बाकी आपके लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी कौन सा है, कौन से खिलाड़ी को आपको ड्रॉप आउट करना है, वो मैंने आपको हर सेक्शन से बता दिया है। बाकी अब मैं आपको बता देता हूं कि इन सारे खिलाड़ियों में से आपके लिए बेस्ट सीवीसी का ऑप्शन कौन सा खिलाड़ी होने वाला है। तो ऑलराउंडर वाले सेक्शन में आओगे तो यहाँ पर आपको पिटोरियस देखने को मिल जाएंगे। इस वाले मुकाबले के अंदर आप इनको सीवीसी बना के चल सकते हो, क्योंकि डरबन सुपर जायंट्स के पास वैसे भी बैटिंग वाले सेक्शन में ज्यादा इंपॉर्टेंट खिलाड़ी नहीं है जो कि अच्छी खासी बैटिंग भी कर पाए, तो इसीलिए यहाँ पे पिटोरियस भी जल्दी खेलने आने वाले हैं, तो ये भी काफी अच्छी बैटिंग करने वाले हैं और काफी अच्छी बॉलिंग भी करने वाले हैं, तो इसीलिए सीवीसी के लिए इनका भी ऑप्शन काफी जबरदस्त होने वाला है। बाकी बॉलिंग वाले सेक्शन में आपको नांद्रे बर्गर देखने को मिल जाएंगे, इनको भी आप इस वाले मुकाबले के अंदर सीवीसी बना के चल सकते हो। काफी जबरदस्त खिलाड़ी है, काफी अच्छी विकेट है, इस वाले मुकाबले के अंदर भी आपको निकालते हुए नजर आ सकते हैं। बाकी बैटिंग वाले सेक्शन की बात की जाए तो भाई फाफ डु प्लेसी और रिजा हेंड्रिक्स का ऑप्शन काफी जबरदस्त है सीवीसी के लिए, तो आप इनको भी इस वाले मुकाबले के अंदर सीवीसी बना के चल सकते हो। बाकी बेस्ट सीवीसी कौन से होंगे, बेस्ट खिलाड़ी कौन से होंगे, वो मैंने आपको डिटेल से बता दिया है। बाकी मैंने आपको सारे खिलाड़ियों के बारे में बता दिया है ताकि इनमें से कोई खिलाड़ी अगर लाइनअप में भी नहीं आए तो भी आप इजीली खिलाड़ी लेके चल सकते हो अपनी टीम के लिए। बाकी ये वाली इंफॉर्मेशन और ये वाली वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर से बताना। आप ड्रीम11 के ऊपर टोटल कितनी टीमें बनाते हो ये भी मुझे कमेंट करके जरूर से बताना। बाकी ये वाली वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो इस वाली वीडियो को हम यहीं पे एंड करेंगे, मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।